हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है फैक्टर्स अफेक्टिंग Working Capital। तो Working Capital is that capital which is required for और for day to day operations of the business. और बहुत से फैक्टर्स हैं जिन पर ये डिपेंड करता है कि हमें कितनी Working Capital की रिक्वायरमेंट है। तो उसमें नंबर वन है नेचर और करेक्टरिस्टिक्स ऑफ द बिजनेस। ये इस बात पर डिपेंड करता है कि हम कौन से टाइप का बिजनेस कर रहे हैं। पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज में लेस Working Capital की रिक्वायरमेंट होती है। पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज कौन सी हैं? जैसे इलेक्ट्रिसिटी, वाटर सप्लाई, रेलवेज, इनमें लिमिटेड Working Capital चाहिए because they offer cash sales, है ना। वो सिर्फ सप्लाई करते हैं सर्विसेज, कोई भी प्रोडक्ट प्रोड्यूस नहीं करते। लेकिन ऑन दी अदर हैंड अगर कोई जो ट्रेडिंग कंपनीज हैं या मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं, उनकी जो Working Capital की रिक्वायरमेंट है वो पब्लिक यूटिलिटी सर्विस से ज़्यादा होती है, क्योंकि उन्होंने क्रेडिट पॉलिसी को भी अपनाना है, मैन्युफैक्चरिंग करनी है, तो उनको ज़्यादा Working Capital की ज़रूरत पड़ेगी। नेक्स्ट है साइज़ ऑफ द बिजनेस। जब हमने साइज़ ऑफ द बिजनेस देखना है तो उसमें हमने स्केल ऑफ ऑपरेशन देखना है कि अगर हमारा जो बिजनेस है वो लार्ज स्केल का है तो रिक्वायरमेंट ज़्यादा होगी, क्योंकि स्केल ऑफ ऑपरेशंस हमारे ज़्यादा होंगे। स्केल ऑफ ऑपरेशन का मतलब हम कौन-कौन सी वहाँ पर ऑपरेशंस करते हैं, काम कौन-कौन सा कर रहे हैं। अगर हमारा स्मॉलर बिजनेस है तो हमारी Working Capital की रिक्वायरमेंट कम होगी। थर्ड है प्रोडक्शन पॉलिसी। प्रोडक्शन पॉलिसी का क्या मीनिंग है कि हमारा प्रोडक्शन साइकिल कितना लंबा है। अगर हमारा प्रोडक्शन साइकिल लंबा होगा तो हमें ज़्यादा Working Capital की ज़रूरत होगी। अगर हमारा प्रोडक्शन साइकिल छोटा होगा तो लेस Working Capital की ज़रूरत होगी। इसका क्या मीनिंग हुआ कि जब हमारा प्रोडक्शन जो है, हमने रॉ मटेरियल जब हमने यूज़ किया अपना प्रोडक्शन करने के लिए, तो उसको फिनिश्ड गुड्स में कन्वर्ट होने में टाइम कितना लगेगा, ये टाइम पीरियड कितना है। अगर टाइम पीरियड जो है लेस है तो हमें लेस Working Capital की ज़रूरत है, क्योंकि जो हमारा फिनिश्ड प्रोडक्ट है it will be sold soon. अगर हमारा प्रोडक्शन साइकिल लंबा है तो रॉ मटेरियल को फिनिश्ड प्रोडक्ट में कन्वर्ट होने के लिए more time will be needed, तो फिर सेल भी लेट होगी, तो फिर इससे क्या होगा, हमें more Working Capital will be needed. Next है सीजनल वेरिएशन। सीज़न के हिसाब से भी हमारी Working Capital की रिक्वायरमेंट डिपेंड करती है। जब हमारा बिजी सीज़न होता है तो हमें ज़्यादा Working Capital की नीड होती है, क्योंकि बिजी सीज़न में क्या होता है कि सेल increases. अगर हमारा जो बिज़नेस, जिस भी तरह का हम बिज़नेस करते हैं, तो अगर हमारा वो बिज़ी सीज़न है तो उसमें क्या होगा कि हमारी सेल इंक्रीज़ होगी। तो जब सेल इंक्रीज़ होगी तो more production will be needed, ठीक है, मोर प्रोडक्शन की हमें ज़रूरत पड़ेगी, तो उससे हमारा जो है Working Capital की नीड भी बढ़ जाएगी। सेकंड फैक्टर क्या है कि जो हम प्रोडक्शन कर रहे हैं उसका जो रॉ मटेरियल है वो कहीं हमें सीजनल तो नहीं मिलता। अगर वो प्रोडक्ट रॉ मटेरियल हमें सीजनल अवेलेबिलिटी है तो हमें उसी सीज़न में हमें रॉ मटेरियल परचेज करना पड़ेगा। तो फिर हम क्या करेंगे, बल्क परचेसिंग करेंगे। जब हम बल्क परचेसिंग करेंगे तो हमें more Working Capital will be required. तो अगर हमारा जो रॉ मटेरियल ऐसा है जो होल ऑफ द ईयर अगर अवेलेबिलिटी है, हमें पूरा साल हमें अपने प्रोडक्शन के लिए रॉ मटेरियल मिलता है, then less Working Capital will be required. Working Capital का साइकिल के रॉ मटेरियल परचेज किया उसके लिए Working Capital चाहिए, फिर वर्क इन जब प्रोग्रेस है उसके लिए हमें Working Capital चाहिए, जब हमारा प्रोडक्ट फिनिश्ड गुड्स में कन्वर्ट हो जाता है तब तक हमें Working Capital चाहिए। यहाँ हमें वर्किंग रॉ मटेरियल परचेज के लिए चाहिए, फिर हमें सैलरी और वेजेस देने के लिए भी Working Capital चाहिए, और फिर डे टू डे ऑपरेशंस के लिए Working Capital चाहिए, जैसे मशीनरी को चलाना है, रॉ मटेरियल चाहिए, लेबर चाहिए, अगर कोई रिपेयर, अगर कोई रिपेयर हो जाती है तो रिपेयर के एक्सपेंस चाहिए। जब तक हमारा प्रोडक्ट फिनिश्ड गुड में कन्वर्ट नहीं हो जाता उसके बाद इसको रेडी टू सेल करने के लिए हमें, अ, Working Capital की नीड है, जब तक cash is realised by sale of goods तब तक हमें Working Capital की रिक्वायरमेंट होती है। तो ये हमारा Working Capital साइकिल है। तो Working Capital साइकिल जितना लॉन्ग होगा उतनी हमारी लार्जर रिक्वायरमेंट होगी, अगर शॉर्ट होगा तो हमें कम Working Capital की रिक्वायरमेंट होगी। नेक्स्ट है rate of growth of business. ये डिपेंड करता है कि हमारा बिजनेस एस्टेब्लिश्ड बिजनेस है या हमारा ग्रोइंग बिजनेस है। अगर हमारा एस्टेब्लिश्ड बिजनेस होगा, एस्टेब्लिश्ड बिजनेस होगा उससे क्या होगा कि हमारी जो क्रेडिट पॉलिसी है वो स्ट्रांग होगी, हमें मार्केट से इजीली लोन मिल जाएगा कि हम ऑलरेडी एस्टेब्लिश्ड हैं मार्केट में, तो हमें लेस Working Capital की नीड है। अगर हमारा ग्रोइंग बिजनेस है तो हमें ज़्यादा Working Capital को, Working Capital की नीड होगी, क्योंकि हमें मार्केट से इजीली लोन नहीं मिलेगा, क्योंकि अभी हमारी मार्केट में गुडविल एस्टेब्लिश नहीं हुआ, तो हमें क्रेडिट लेने में प्रॉब्लम आएगी, तो इसलिए हमें अपने पास ज़्यादा Working Capital का अरेंजमेंट करना पड़ेगा। नेक्स्ट है वॉल्यूम ऑफ सेल।
अगर वॉल्यूम ऑफ सेल इंक्रीज़ होता हो तो हमें ज़्यादा Working Capital की रिक्वायरमेंट है। वॉल्यूम ऑफ सेल इंक्रीज़ होने से क्या होता है कि हमारे प्रोडक्ट की डिमांड इंक्रीज़ हो जाती है। जब हमारे प्रोडक्ट की डिमांड इंक्रीज़ होगी तो we will need more products, है ना। तो मोर प्रोडक्ट पर हमें फिर मैन्युफैक्चर करने पड़ेंगे। जब मोर प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करेंगे तो हमें Working Capital ज़्यादा की नीड होगी। इससे दूसरी तरफ देखें तो अगर हमारा वॉल्यूम ऑफ सेल लो है तो लेस डिमांड होगी, लेस हमारे प्रोडक्ट बिकेंगे, तो लेस ही Working Capital की रिक्वायरमेंट होगी। नेक्स्ट है क्रेडिट पॉलिसी। अगर हमारी साउंड क्रेडिट पॉलिसी होगी तो हमें लोन्स जो हैं वो इजीली मिल जाएंगे, हमें क्रेडिट पर रॉ मटेरियल इजीली अवेलेबल हो जाएगा, तो हमें लेस Working Capital की नीड है। अगर हमारी क्रेडिट पॉलिसी साउंड नहीं है, जैसे मैंने अभी बताया कि अगर हमारा ग्रोइंग बिजनेस है या हम न्यू एंट्रेंट हैं इनटू द मार्केट, तो हमारी क्रेडिट पॉलिसी साउंड नहीं होगी, तो फिर हमें मोर Working Capital की नीड होगी। अगर प्राइस लेवल स्टेबल हो तो हमें, हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि हमें जो है रिटर्न्स कितने आएंगे या हमें प्रॉफिट कितना होगा in a particular accounting period. अगर प्राइस लेवल चेंजेस फ्रिक्वेंटली होते हैं, जल्दी जल्दी प्राइसेस चेंज हो जाती हैं, न्यू एंट्रेंट मार्केट में आ जाते हैं, हमारे कंपिटी-, नए कंपिटिटर मार्केट में आ जाते हैं, तो प्राइस लेवल जो है अनस्टेबल होगा, तो फिर हमें मोर Working Capital अरेंज करके रखनी पड़ेगी, क्योंकि हम श्योर नहीं हैं कि how much returns will be there from sale of our products. Next है earning capacity and dividend policy. Earning capacity में क्या है कि हमारे प्रॉफिट हम कितना कमाते हैं या हमारे रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट हमारी कितनी है, जितनी हमने मार्केट में पैसा इन्वेस्ट किया है या अपने बिजनेस में कितना हमने पैसा इन्वेस्ट किया है, हमारी अर्निंग कैपेसिटी कितनी है। अगर गुड अर्निंग कैपेसिटी है तो हमें लेस Working Capital की रिक्वायरमेंट होगी क्योंकि हमारे पास फंड्स होंगे। अगर जो है हमारी पोजीशन अच्छी नहीं है तो हमें मोर Working Capital की नीड होगी। सेकंड डिपेंड करता है डिविडेंड पॉलिसी पर। डिविडेंड पॉलिसी किसी भी कंपनी की क्या है उस पर डिपेंड करता है। जब हम डिविडेंड पॉलिसी डिसाइड करते हैं तो हम ये डिसाइड करते हैं कि कितना जो है हम dividend will be given, dividend paid कितना हो गया और रिटेन्ड अर्निंग हमारे पास कितनी होंगी। रिटेन्ड अर्निंग क्या होती है? रिटेन्ड अर्निंग जिसको हम रिजर्व एंड सरप्लस कहते हैं।
कि डिविडेंड पॉलिसी क्या कहती है कि हमने कितने परसेंट अपनी अर्निंग्स का डिविडेंड के रूप में पे करने हैं और कितना जो है हमने अपने पास रिटेन करके रखना है फॉर फर्दर यूज़, इस पर डिपेंड करता है। अगर हमारी डिविडेंड पॉलिसी जो है लिबरल है या हम ज़्यादा पे कर रहे हैं डिविडेंड, तो मोर डिविडेंड इज़ पेड। अगर डिविडेंड ज़्यादा पे करेंगे तो हमारे पास रिटेन्ड अर्निंग कम होगी, then more Working Capital required, हमें ज़्यादा Working Capital रखनी पड़ेगी क्योंकि हमारे पास रिजर्व्स कम हो। तो इससे उलट अगर डिविडेंड लेस पे करते हैं तो हमारे पास रिजर्व ज़्यादा होंगे, तो हमें लेस Working Capital की रिक्वायरमेंट होगी। तो स्टूडेंट्स, ये थे factors on which requirement of Working Capital depends. अगले लेक्चर में हम करेंगे कैपिटल स्ट्रक्चर। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.